दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आप लोगों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज छोटी दिवाली है और कल है पूरी बड़ी दिवाली, और उम्मीद करता हूं कि आप लोग खुशियों से दिवाली को मनाएंगे। लेकिन दुख की बात यह है कि WazirX के जितने भी यूजर्स हैं वो आज तक वेट कर रहे हैं कि उनका पैसा किसी तरीके से उनको वापस हो जाए, किसी तरीके से जो विड्रॉवल है वो खुल जाए, उनका जो क्रिप्टो फंसा हुआ है उसका कुछ निर्णय हो जाए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि निश्चल सेठी जो है उनके कान पर जूं तक नहीं रेंग रही है। और कितना भी हम ट्वीट कर लें, कितना भी और लोग कुछ भी ट्वीट कर लें, कुछ भी कह लें, लेकिन कहते हैं कि उस बेशरम के ऊपर कुछ भी असर नहीं हो रहा है। अगर देखा जाए तो लोगों की रातों की नींद खराब है, उनकी दिवाली को बर्बाद किया है तो निश्चल सेठी ने किया है। और मैं आपको बताऊं कि देखिए सबसे बड़ी चीज़ यह है कि WazirX जो हैक हुई थी वो करीबन हुई थी 28 तारीख को करीबन 10-11 बजे के करीब हुई, लेकिन उसके बाद जो स्क्रीनशॉट लिया गया वो लिया गया करीबन 1-2 बजे, और उसके बाद जो है जो लोगों ने पैसा उसके बाद भी उसमें ट्रांसफ़र किया या उसमें जो भी किया, उन्होंने क्या किया कि विड्रॉवल जो है वो बंद कर दिए, लेकिन पैसा लेना जो है जारी रखा। ये एक बड़ी बहुत बड़ी दुख की बात है कि भैया जब तुम्हारा एक्सचेंज हैक होता है तो आपको तुरंत सारी चीज़ें बंद करनी चाहिए, आपको पैसे भी नहीं लेने चाहिए, और अगर आप निकालना बंद कर रहे हैं तो दोनों चीज़ें आपको करना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जिन लोगों का हैक के बाद भी पैसा जमा हुआ उनका भी पैसा जो है वो वापस इस बेशरम ने नहीं किया है। चलिए कोई बात नहीं, जो भी है वो देखेंगे। लेकिन अब चलते हैं bitcoin के प्राइस के बारे में। BULL RUN की तरफ आगे बढ़ रहा है मार्केट, और bitcoin का प्राइस जो है वो आप देख सकते हैं कि 72,000 को क्रॉस कर गया है। मैं आपको स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं। यहां आ गया हूं bitcoin के प्राइस के ऊपर, और आप देखिए कि यहां आप देख सकते हैं 73,500 तक bitcoin पहुंच गया था। उसके बाद थोड़ा सा नीचे करेक्शन लिया, फिर आया 71 के आसपास, फिर अब आप देखिए थोड़ा सा ऊपर बढ़ के अब चल रहा है 72,275 के आसपास। अब देखिए मैंने जैसे आपको उस दिन बताया था कि यहाँ अगर मैं इसको इधर लेता हूँ, यहाँ एक डब्लू बन रहा था, मतलब डबल बॉटम बन रहा था यहाँ, और ये देखिए यहाँ एकदम इसने इंक्रीज लिया और आगे बढ़ गया। अब देखिए मैं यहाँ भी आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ भी एक डब्लू पैटर्न बन रहा है, और ये डब्लू पैटर्न से क्या हो रहा है कि आगे बढ़ता जा रहा है, और उम्मीद ये की जा सकती है कि ये bitcoin जो है वो शायद थोड़ा बहुत डिप लेगा, लेकिन अब आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
आगे देखते हैं कि फ्यूचर में क्या चल सकता है, क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि अमेरिका में चुनाव भी आने वाले हैं और बहुत ही पॉजिटिव जो सेंटिमेंट है वो डोनाल्ड ट्रंप की तरफ है। और डोनाल्ड ट्रंप अगर प्रेसिडेंट बन जाते हैं तो ऑब्वियसली ये bitcoin आपको अस्सी हज़ार डॉलर, नब्बे हज़ार डॉलर, एक लाख डॉलर आराम से देखने को मिल सकता है। अब मैं बात करता हूं ethereum के प्राइस के बारे में, तो यहाँ ethereum का प्राइस भी जो है वो काफ़ी अच्छा ऊपर बढ़ा है और अभी चल रहा है दो हज़ार छह सौ बासठ के आसपास। ethereum का प्राइस भी इन फ्यूचर में अगर डोनाल्ड ट्रंप आते हैं तो ये प्राइस जो है आप देख सकते हैं चार हज़ार डॉलर के आसपास। चलिए आप चलते हैं सेंटीमेंट के ऊपर और देखते हैं मार्केट का सेंटीमेंट कैसा है। यहाँ आपको दिखा देते हैं सेंटीमेंट जो है वो बहुत बढ़िया है। एक्सट्रीम जो है वो इस समय ग्रीड बनी हुई है, 77% का इस समय एक्सट्रीम लेवल चल रहा है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन दुख की बात यह है कि जितना अभी आप देख रहे हैं bitcoin या ethereum में जो इंक्रीमेंट हुआ है उतना अल्ट ने परफॉर्मेंस नहीं दिखाया है, अल्ट उतने आगे नहीं बढ़ रहे हैं और bitcoin का जो एक तरीके से डोमिनेंस है वो भी बढ़ रहा है। आपको बताएं कि लोग bitcoin में और ethereum वगैरह में ही जो है वो अभी इन्वेस्टमेंट करना पसंद कर रहे हैं, अल्ट कॉइन की तरफ नहीं जा रहे हैं। चलिए दोस्तों आप कुछ खास खबर ले लेते हैं जो आपको सुनना बहुत जरूरी है। और सबसे पहली खबर लेते हैं भूटान की तरफ से, और मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि स्क्रीन पर भूटान की क्या खबर चल रही है। उसके बाद मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। देखिए, भूटान ने ट्रांसफर किए हैं 65 मिलियन के bitcoin Binance के ऊपर ट्रांसफर किए हैं और ये ट्रांसफर किए गए हैं। कयास ये लगाया जा रहा है कि भूटान जो है ये बेचना चाहता है। भूटान के बारे में मैं बता दूं कि भूटान में उसकी जो एक बहुत बड़ी फर्म है जो गवर्नमेंट की तरफ से एक तरीके से सपोर्टेड है, वो बहुत बड़ी माइनिंग फार्म लगा रखे हैं उसने और वो माइनिंग करती रहती है। यहां मैं आपको दिखा देता हूं कि करीबन करीबन यहाँ मैं आपको दिखा देता हूं कि जो bitcoin की माइनिंग फर्म है उसका नाम है डर्क होल्डिंग एंड इन्वेस्टमेंट। ये काफी बड़े इन्होंने माइनिंग फार्म लगा रखे हैं और लगातार ये जो है माइनिंग करते चले जा रहे हैं। अब यहाँ देखिए कि जो डक होल्डिंग इन्वेस्टमेंट फर्म है उसने मिलियंस जो है bitcoin जो है वो खरीदे हैं 2023 में, जिसकी खबर आ रही थी कि 2023 में इसने बहुत सारा पैसा जो है इन्वेस्टमेंट किया है bitcoin में। अब आपको दिखाता हूं कि जो गवर्नमेंट करंटली होल्डिंग जो इसकी कर रही है bitcoin, वो करीबन कर रही है 900 मिलियन डॉलर का। 900 मिलियन डॉलर का bitcoin है जिसमें ethereum है और बहुत बड़े बड़े कॉइन हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि बहुत ही पॉजिटिव जो है वो भूटान की तरफ से एक तरीके से रेस्पॉन्स आ रहा है और वहां माइनिंग जो है अभी भी लगातार चल रही है, बहुत बड़े बड़े फार्म लगा रखे हैं। चलिए दोस्तों अब ले लेते हैं खबर Ripple की तरफ से, और Ripple की जो खबर आ रही है वो थोड़ी सी चिंताजनक है। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि क्या खबर आ रही है। Ripple की जो खबर आ रही है वो बता दूं कि उनके जो सीईओ हैं मिस्टर ब्रैड गार्लिंगहाउस, उनका अकाउंट जो है वो कर दिया गया है फ्रीज। सिटी बैंक में उनका अकाउंट था, 25 साल पुराना था और उन्होंने बड़ी चिंता जाहिर की है कि भैया मेरा 25 साल का जो अकाउंट था उसको क्यों फ्रीज कर दिया गया है। कारण ये बताया गया है, बैंक ने कहा है कि ब्रैड गार्लिंगहाउस का जो अकाउंट है वो इसलिए फ्रीज कर दिया गया है कि गवर्नमेंट की तरफ से उनके ऊपर काफी सारी स्क्रूटनी चल रही है और आपको पता ही है कि एक्सआरपी का उनके ऊपर केस चल रहा था जो कि वो जीत गए थे और उससे चिढ़कर एसईसी ने भी कई बार कोशिश की उनके ऊपर मुकदमे दायर करने की, लेकिन अब जो खबर है वो ये है कि बैंक जो हैं, जो बड़े-बड़े एक तरीके से लीडर हैं क्रिप्टो करेंसी के, उनको टारगेट कर रही है, उनके जो बैंक अकाउंट है उनको फ्रीज करने की तैयारी कर रही है। तो यहाँ पहला आ रहा है वो ब्रैड गार्लिंगहाउस का चल रहा है और उन्होंने कहा है कि हमने इसलिए फ्रीज किया है कि हम इस लफड़े में नहीं पड़ना चाहते कि कोई भी इनके अकाउंट को फ्रीज करे और सारी देखभाल करे, अकाउंट निकाले। तो उन्होंने पहले ही उन्होंने पाँच दिन का टाइम दिया है कि भैया आप पाँच दिन में जो भी आपका फंड है उसको ट्रांसफर कर लीजिएगा। चलिए अब और अगली खबर पर चलते हैं और ये खबर भी आ रही है एक्सआरपी की तरफ से। और आपको बता दूं कि एक्सआरपी के साथ एक बहुत अच्छा जो होने वाला है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूं कि MASTER CARD ने एक तरीके से एक्सआरपी के साथ इंटीग्रेशन करने की चालू कर दिया है। और पहले क्या होता था कि MASTER CARD से अगर आप पैसे कहीं भी विदेशों में भेजते थे तो स्विफ्ट का यूज किया जाता था, लेकिन यहां जो बात आ रही है वो आ रही है एक्सआरपी का एक तरीके से कि एक्सआरपी को यूज करेगा MASTER CARD. यहां मैं खबर दिखा रहा हूं, एक्सआरपी को यूज करेगा और जो भी पैसा इधर उधर आदान प्रदान किया जाएगा वो एक तरीके से एक्सआरपी के थ्रू किया जाएगा। यहां देखिए कि जो एक्सआरपी लेजर जो है XRPL उसको यूज किया जाएगा और ये ऑलरेडी प्रोसेस में है, काफी सारे देश जो है वो ऑलरेडी इसको यूज कर रहे हैं। दूसरी खबर जो आ रही है कि एक्सआरपी का जो टोकन है, डीफाई टोकन है, जिसका नाम है सीटीएफ, यहां आप देख सकते हैं सीटीएफ जो है वो डीफाई टोकन है और ये भी एक नए मार्केट के साथ आने वाला है। तो उम्मीद करते हैं कि सीटीएफ जो है वो भी एक अच्छा प्रदर्शन करता दिखाई दे सकता है। तो आप इस पर जरा जरूर नजर रखिएगा और एक्सआरपी की जो आपको खबर दिखाई, एक्सआरपी भी आगे बढ़ सकता है, उस पर भी थोड़ा नजर रखिएगा। दोस्तों अब खबर लेते हैं पेपे की और आपको बताऊं कि पेपे जो है वो एक बहुत तगड़ा एक तरीके से मीम कॉइन है। अगर मैं शिबा इनु के बाद नाम लूं तो पेपे का ही नाम लूंगा। और आपको बताऊं कि पेपे ने एक बहुत बड़ा माइलस्टोन जो है वो पार कर लिया है और वो माइलस्टोन है कि पेपे जो है वो ऑफिशियली जापान में लिस्ट होने जा रहा है। वो मैं आपको दिखा देता हूं मार्केट में कि Pepe become first meme coin to officially enter Japan market. तो जापान मार्केट में पहला ऑफिशियली एंटर करने वाला ये पहला एक तरीके से मीम कॉइन बन गया है। पेपे की कम्युनिटी को मैं बधाई देना चाहता हूं आपको और आपको उम्मीद करता हूं कि पेपे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा। अभी पेपे की कीमत जो है वो ज्यादा अच्छी नहीं बढ़ी है, 0.1% के आगे बढ़ा है और अगर सात दिन के अंदर देखूं तो ये करीबन 4.23% डाउन हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाला टाइम जो है वो पेपे के लिए अच्छा होगा। चलिए दोस्तों अब MicroStrategy की बात कर लेता हूं और ये जो BULL RUN आया है और 72,000 पर BITCOIN पहुंच गया है, तो अंदाज क्या लगाया जा रहा है, लोगों ने कैलकुलेशन करना शुरू कर दिया है कि MicroStrategy के पास जो bitcoin है उनने कितना फायदा उठाया है और कितना उनको फायदा हो गया है। तो यहां देखिए खबर आ रही है कि 8.4 बिलियन डॉलर का MicroStrategy फायदा उठा चुकी है इस BULL RUN में, मतलब 72,000 होने के बाद। अब यहां देखिए कि अगर थोड़ी सी कैलकुलेशन पे जाता हूं, एवरेज प्राइस जो उन्होंने खरीदा था वो खरीदा था 39,292 पर bitcoin खरीदे थे, अभी चल रहा है 672,000 पर। अगर मैं इसको माइनस करता हूं तो करीबन 32,000 डॉलर का इनको फायदा हुआ है और इनके पास जो bitcoin है वो करीबन है दो लाख बावन हजार दो सौ बाईस। तो इसको अगर कैलकुलेट करते हैं तो करीबन ये बनता है 8.4 बिलियन डॉलर। बहुत बड़ी एक तरीके से ये फिगर बनती है। तो दोस्तों दिवाली चल रही है और सब लोग जो हैं हमारे फॉलोअर हैं वो चाहते हैं कि भाई किसी तरीके से गुप्ता जी के साथ जुड़ें और उनके टेलीग्राम में जुड़ें, उनके पेड में भी जुड़ें। तो यहाँ मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ कि एक दिवाली के अवसर पर आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट हम लोगों ने दिया है। दिवाली पर हम 20% फ्लैट डिस्काउंट दे रहे हैं अपने पेड सब्सक्राइबर के लिए जो जुड़ना चाहते हैं, हमारा पेड सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा ये डिस्काउंट चल रहा है। तो अगर आप चाहते हैं तो इसमें जुड़ सकते हैं और नहीं चाहते हैं तो आप फ्री में भी हमारे नीचे लिंक दे रखा है उसमें जुड़ जाइए। फ्री में भी हम आपको यदा कदा आपको सिग्नल जो है वो देते रहते हैं। यहाँ हम रिजल्ट भी जो है वो हर महीने आपको देते रहते हैं, हर वीक भी देते रहते हैं कि आप ये देखिए कि वीक में हमने कितने सिग्नल दिए हैं, आपको कितने सजेशन दिए हैं, टारगेट दिए हैं और कितने वो फुलफिल लिए हैं। तो यहाँ आपको क्लियर पता लगता है कि हम जो है वो कोई मैनिपुलेट नहीं कर रहे हैं और लोगों की तरह, ना कुछ डिलीट करते हैं, जो देते हैं वही आपको यहाँ प्रदर्शित करते हैं। ये नहीं कि बहुत सारे सिग्नल दे दिए, एक दो सिग्नल देते हैं और वो आपको बताऊं कि 95 से लेकर 98% तक आपका सिग्नल जो है वो इस समय तो बुल मार्केट चल रहा है, फायदा उठाते जा रहे हैं। तो दोस्तों काफी कुछ अपडेट हुई। चलने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, घंटे का ही बटन दबा लो जिससे आपको डेली अपडेट जो है वो मिलती रहे। और अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, ट्विटर पर हमें फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पर तो आप हमसे जुड़ ही सकते हैं। ये सारी चीज़ें जुड़ जाइए, इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। ये सारी लिंक हमने नीचे आपको दे रखी है, तो जाइए जुड़िए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कि आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं। तो काफ़ी कुछ अपडेट न्यूज़ हुई। अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के साथ आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।